आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने किसी ब्लूटूथ हेडफोन या फिर ईयरफोन या फिर अपने किसी ब्लूटूथ स्पीकर को अपने फ़ोन से कनेक्ट किया है, बट यहाँ पर कनेक्ट करने के बाद आपके डिवाइस से साउंड नहीं आता है। जैसे कि हमने ये ईयरफोन कनेक्ट किया है अपने फ़ोन से, बट हमारे इस डिवाइस से यहाँ पर साउंड नहीं आता है। और आप देख सकते हैं ब्लूटूथ में जाकर हमारा ये डिवाइस कनेक्टेड है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आपको भी अगर इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है, चाहे वो आपका ब्लूटूथ स्पीकर है, हेडफोन है, ईयरफोन है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आपको दो से तीन सेटिंग्स को फॉलो करना है और उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ पर फ़ोन में कुछ सेटिंग्स करनी होंगी। तो फ़ोन में कुछ सेटिंग्स करने से पहले आप अपने दोनों डिवाइस को रीस्टार्ट करिए, यानी कि अपने डिवाइस को भी बंद करके चालू करिए और अपने फ़ोन को भी रीस्टार्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको चेक करना है क्या आपकी प्रॉब्लम ठीक हुई है। अगर ठीक नहीं होती है तो सेटिंग्स में जाइए, यहाँ पर ब्लूटूथ को ऑन करेंगे और आप देख सकते हैं ये डिवाइस जो आपका कनेक्ट होगा यहाँ पर इस टाइप से आपको शो हो जाएगा। तो ये हमारा कनेक्टेड है और आप देख सकते हैं कि ये वाला ऑप्शन मिलेगा आपको, एरो वाला ऑप्शन, एरो पे क्लिक करिए। अब उसके बाद आपका हो सकता है ये सारे ऑप्शन यहाँ पर बंद होंगे। आप देख सकते हैं फोन कॉल्स और मीडिया ऑडियो, तो इन ऑप्शंस को यहाँ से चालू करिए, फोन कॉल्स को चालू करिए और मेन ऑप्शन है मीडिया ऑडियो, इसे भी यहाँ से चालू कर दीजिए। और मेन यहाँ पर आपको दिक्कत यही आती है, आपके ये ऑप्शन डिसेबल हो जाते हैं गलती से या फिर आपके डिवाइस की वजह से। तो ये चेक कर लीजिए, अगर आपकी प्रॉब्लम ठीक हुई है तो ठीक है, अगर नहीं होती है तो आपको सेटिंग्स में आकर यहाँ पर सर्च सेटिंग्स पे क्लिक करके टाइप करना है रीसेट, और आपको यहाँ पर एक ये वाला ऑप्शन मिलेगा reset wifi mobile network and Bluetooth, या फिर अगर इस नाम से नहीं होगा तो आपको सर्च करना होगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स। तो रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स के नाम से हो सकता है, हमारे फोन में इस टाइप से दे रखा है तो इस पर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद नीचे रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करिए, अपने फोन का लॉक एंटर करिए। उसके बाद ओके करने का ऑप्शन आएगा, ओके करिए, थोड़ा सा वेट करिए और network settings have been reset, यानी कि आपके फोन की नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट हो चुकी है। और नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करने के बाद आप अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू कर लीजिएगा और आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। आपके डिवाइस से यहाँ पर साउंड आने लग जाएगा जो आपने कनेक्ट किया होगा। और नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करने से आपका कोई डेटा डिलीट नहीं होगा, कोई फोटो वीडियो एप्लीकेशन डिलीट नहीं होगा। आप पढ़ सकते हैं आपकी वाईफाई, मोबाइल डेटा और ब्लूटूथ की सेटिंग्स रीसेट होगी। तो इसी तरह से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।